हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपकी भी Among Us गेम में Black Screen problem आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, आज की वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने डिवाइस की सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाके ऐप्स और मैनेज ऐप्स में जाना है। वहाँ आपको Among Us सर्च करनी है और Among Us में आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले तो क्लियर डिफ़ॉल्ट कर दीजिएगा और इसके बाद रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज होते हैं उसको तीस सेकंड के लिए ऑफ़ कर दीजिएगा और तीस सेकंड बाद उसको टर्न ऑन कर दीजिएगा। तो ये सब करने के बाद हमें क्या करना है, हमने जाना है इसकी परमिशन वाले सेक्शन में और सारी परमिशन Among Us की हमें इनेबल कर देनी है। कोई भी परमिशन इस ऐप की हमें डिनाई नहीं करनी है। तो ये ख्याल रखना आपको, सारी permission one by one enable कर देनी है। तो परमिशन इनेबल करने के बाद हमें इस यहाँ से बैक आ जाना है और फिर क्या करना है हमें, और समझो मैं यहाँ से बैक आ गया, फिर से हम सेटिंग पे आएंगे अपने डिवाइस की, तो सेटिंग ओपन कर लेते हैं। सेटिंग ओपन करने के बाद जाना हमें अबाउट फ़ोन वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे जाना है स्टोरेज वाले सेक्शन में। तो स्टोरेज सेक्शन में आने के बाद आपको जाना है ऐप्स डिटेल में, और अगर आपके डिवाइस में स्टोरेज बहुत ज़्यादा है और आपको थोड़ी स्टोरेज रिलीज़ करनी पड़ेगी और थोड़ा स्पेस खाली करना पड़ेगा, तो क्लीन क्लीनर पे क्लीन कर दीजिएगा थोड़ा स्पेस। तो स्पेस क्लियर करने के बाद हमें अपने डिवाइस में अपना प्ले स्टोर है उसको ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे सर्च करना है Among Us. तो मैं Among Us को सर्च कर लेता हूँ। आपको भी सेम टू सेम ये स्टेप फॉलो करने हैं। और यहाँ पे आपको अब Among Us का अपडेट के लिए बोला होगा, अगर अपडेट का ऑप्शन नहीं है तो अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, जैसे मैंने अनइंस्टॉल कर दिया है, और फिर से री इंस्टॉल कीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।